नमस्ते फ्रेंड्स, gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ये अपडेट दिखाऊंगी कि जो भी कटिंग मैंने लगाई हुई थी, आपको प्रॉपर दिखाया हुआ है वीडियो में, उसकी अपडेट क्या है उसको भी आज मैं दिखाती हूँ। वो अलग-अलग तरह के प्लांट दिखाऊंगी और पूरी कटिंग कैसे तैयार होती है उसको भी दिखाऊंगी कि कटिंग कैसे लगाते हैं वो तो मैंने पिछली वीडियो में दिखाया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप देख पाइएगा कि बहुत नॉर्मल और इजी, इससे इजी तरीका तो कोई हो ही नहीं सकता है प्लांट लगाने का। तो उसमें भी रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं इन दिनों में, यानी बरसात के दिनों में। आप जुलाई में, अगस्त में, सितंबर में, है ना, अक्टूबर में भी लगा सकते हैं। हर महीने आप मई जून को छोड़ दिया जाए और दिसंबर को छोड़ दिया जाए तो आप पूरे साल लगभग कटिंग लगा सकते हैं। लेकिन जो बेस्ट सीज़न होता है वो जुलाई अगस्त का होता है, यानी बरसात के दिनों का। तो उसमें क्या है कि हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आते ही आते हैं। तो वो मैं आपको आज दिखाती हूँ क्या-क्या मैंने कटिंग लगाई है और क्या चल रहा है। तो ये देखिए, ये तो आप पहचानते ही हैं, ये गेंदे के पौधे हैं और ये कितने अच्छे से देखिए सर्वाइव हो गए हैं सारे के सारे पौधे। ये है गुलदाउदी की कटिंग लगाई थी, वो भी पूरी हेल्दी है और नई नई शूट्स निकलनी शुरू हो गई हैं। ये जो आप कटिंग देख रहे हैं ये बोगनवेलिया की कटिंग है और उसमें देखिए नई नई शूट्स निकलनी शुरू हो गई हैं। ऐसे छोटी छोटी पत्तियां जब आने लगें तो आपको ये देखना चाहिए कि हाँ अब हमें थोड़ा बहुत इसमें खाद दे दें। वो भी मैं बताऊंगी कि खाद अब इस तरह की जो कटिंग हम लगाते हैं उसमें खाद क्या देंगे। ये देखिए, ये भी हिबिस्कस की कटिंग है, बहुत अच्छे से चल चुकी है और बहुत ही अच्छी इसमें ग्रोथ है। और ये एक जो प्लांट है ये शायद, अच्छा ये वो उसका प्लांट है, मोगरे का पौधा मैंने लगाया हुआ है, उसकी कटिंग मैंने की थी तो बहुत पतली सी डंडी लगा दी थी, तो वो भी देखिए इसमें भी रूटिंग हो गई होगी। और ये देखिए पत्ते बिल्कुल अच्छे हैं और ये बिल्कुल हरा भरा है, टहनी हरी भरी है, तो आपको समझ लेना चाहिए कि इसमें रूटिंग होगी। और थोड़ा सा पेशेंस ज़रूर रखना चाहिए कटिंग लगाने में और उसे देखने में, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी कटिंग नहीं लगती है, आपको उसको पूरा टाइम देना चाहिए। और ये बहुत ही अच्छा वो है, इसको कहते हैं मरुआ, मरुआ या दौना इसको कहते हैं। देखिए इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ होने लगी है, बहुत ही अच्छा मेडिसिनल प्लांट है। इस पौधे को आप लगाते हैं तो आपके यहाँ मच्छर नहीं आएंगे और किस डेंगू जैसी बीमारियाँ जो होती हैं वो इस तरह का पौधा, ये जो मरुआ या दौना कहते हैं, इसमें बड़ी भीनी सी सुगंध आती है और बहुत ही आध्यात्मिक पौधा है ये। इसकी बड़ी डिमांड रहती है, नवरात्रे में माता दुर्गा को चढ़ाया जाता है ये और बड़ा अच्छा होता है। ये कटिंग से मैंने पहली बार लगाया है, वो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है।
और आप देखेंगे तो मैंने वेस्ट मटेरियल में ही इसको लगाया हुआ है। नीचे वही जो घर से निकलने वाली किचन वेस्ट होती है वो है और ऊपर से मिट्टी डाल के लगा दिया हुआ है। अब ये जो कटिंग है देखिए ये थोड़ी गल गई है, लगता है ज़्यादा पानी इसमें पड़ गया है, तो इसे मैं निकाल देती हूँ। ये देखिए इस तरह से अगर गलने लगे तो फिर इसे निकाल के फेंक देने की ज़रूरत है। आगे देखेंगे तो ये फिर वही गुलदाउदी है और ये जो है ये फाइकस की कटिंग लगी हुई है। ये देखिए कितना अच्छा इसमें ग्रोथ चल रहा है। देखिए नई नई जो पत्तियां हैं आप देखेंगे ऊपर ऊपर नई नई पत्तियां आ गई हैं। ये भी हिबिस्कस का की कटिंग है और इसमें भी ये जो पुरानी पत्तियां थी देखिए वो गल गई हैं और नई नई शूट्स निकलने लगी हैं। तो ये हो गया। और ये जो लगाया हुआ है मैंने ये है एक्जोरा की कटिंग है। ये ये एक्जोरा की कटिंग है। ये चांदनी की, डबल चांदनी की कटिंग है। बहुत बड़े बड़े इसके फूल आते हैं। ये डबल चांदनी की कटिंग यहाँ लगाई हुई है। और ये भी, ये वाला भी देखिए कितनी अच्छी इसमें नई नई पत्तियाँ निकलने शुरू हो गई हैं। तो ये भी यही है, एक्जोरा की कटिंग है। तो लगभग मैंने सब तरह की कटिंग इसमें लगाई हुई है और इतने छोटे से ही, और वो भी वेस्ट मटेरियल में। ये आप देखेंगे तो फ्रिज के नीचे जो आलू प्याज रखने के लिए कंटेनर आता है तो वो ही मेरे यहाँ वेस्ट पड़ा हुआ था, पुराने फ्रिज का है। और उसी में साइड साइड में ये जो इसके डोमिनोज का खाने वाला जो आता है जिसमें पैक हो करके, वही गत्ते लगा रखे हैं और इसी के ऊपर मिट्टी भर करके और इसमें प्लांट लगा दिए हैं और ये बहुत ही अच्छी चल रही है। ये भी देखिए चांदनी की कटिंग बहुत अच्छी चल रही है और ये भी। इस तरह की कटिंग जब चलने लगें तो आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी डीएपी डाल सकते हैं, यानी कि इतने इतने बड़े कंटेनर में इतने सारे प्लांट लगे हैं तो आप 20-25 दाने आप ऐसे हल्का हल्का ऐसे ऊपर से ही डाल दें। इसमें कोई गुड़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है और दो से तीन महीने इसको ऐसे ही रहने देना है। ये वाले जो पौधे हैं गेंदे के पौधे तो आप निकाल के लगा लें जब पंद्रह बीस दिन के ये हो जाएं। जैसे अब ये निकालने लायक हो लगभग लगभग हो गए हैं तो इसे आप निकाल करके कहीं भी सेपरेट कर लें। लेकिन जो परमानेंट प्लांट हैं जैसे कि ये हिबिस्कस है, चांदनी है, एक्जोरा है और ये फाइकस है, इसकी कटिंग जो मैंने लगाई हुई है इसको आप रहने दें। इसको लंबे समय तक रहने दिया जाता है, कम से कम दो महीने तो आप रहने ही दें, वरना इसमें अच्छी सी जड़ें नहीं सर्वाइव हो पाएंगी। और वही होता है कि जब भी हम प्लांट को री रिपॉट करते हैं, यानी इसको निकाल के नए गमले में लगाते हैं, तो प्लांट हमारे ख़राब हो जाते हैं। उसका केवल एक रीज़न होता है कि वो पूरी तरह से परिपक्व नहीं हुआ रहता है और हम उसे हड़बड़ी में निकाल के और लगा देते हैं। तो परमानेंट प्लांट के साथ अलग ट्रीटमेंट करना चाहिए और जो ये सीजनल प्लांट होते हैं जिनकी लाइफ की चार से छः महीने की होती है, उनको आप अलग ट्रीटमेंट किया करें।
यहाँ भी आप देखेंगे तो ये जाफरी वैरायटी के जो गेंदे के पौधे होते हैं, उसकी कटिंग मैंने लगाई हुई है। बहुत ढेर सारी कटिंग है और इस तरह के कंटेनर में जिसमें कि आम या इस तरह की चीज़ें आती हैं। इसमें मेरे यहाँ आम आया हुआ था, पेटी, कई पेटियाँ आम आई हुई थी, चूँकि हम लोगों के यहाँ आम बहुत खाया जाता है <laughs> तो वो उसी सारी कंटेनर में मैंने लगा रखा है और बहुत ही अच्छे से देखिए चल रही हैं। बहुत ढेर सारी कटिंग है। तो ये इस तरह से आप जब कटिंग लगाएंगे तो एक साथ बहुत ढेर सारे पौधे आपके यहाँ बन जाएंगे। इसमें मैंने देखिए ये उसकी बुगनवेलिया की कटिंग लगाई हुई है और देखिए इसके तो पत्ते भी मुरझाए नहीं हैं और ये लगभग लगाए हुए दस दिन हो गया है। अब मैं आपको कुछ पुराने पौधे दिखाती हूँ जिसको कि मैंने लगाया है और इसमें देखिए फ्लावरिंग भी होने लगी है। तो ये है मोगरा का पौधा और ये कटिंग से मैंने लगाया हुआ था, इसे मुझे अपने भाई को गिफ्ट देना है और ये देखिए इसमें फ्लावरिंग भी हो गई है, ये देखिए। और इसमें कितने सुंदर इतने छोटे से देखिए बिल्कुल ये छोटे से प्लांटर में लगा हुआ है और बिल्कुल इसे मैंने छुआ नहीं है। आप देखेंगे तो पूरी वीड्स उगाई हैं, उसको भी मैंने नहीं निकाला है क्योंकि इसकी जड़ें डिस्टर्ब ना हो। और ये लगाए हुए लगभग एक से दो महीने मुझे हो गए हैं। तो अब इसमें देखिए फ्लावरिंग भी होनी शुरू हो गई है। फ्लावरिंग की उम्मीद तो मुझे नहीं थी, लेकिन ये इतना अच्छा निकला है कि इसमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी हुई है। और कटिंग से लगा हुआ ये वाला प्लांट भी देखिए, इसका है सदाबहार का, इसमें भी देखिए कितनी ज़बरदस्त फ्लावरिंग हुई है और ये कटिंग से ही लगा हुआ है। और इसके अलावा बीज से लगा हुआ जो पौधा है ये अडेनियम का, और इस इसे मैंने देखिए लगाया हुआ था और अब ये देखिए रिपॉट होने के लिए आ, मांग रहा है। ये देखिए जड़ें जब बाहर ऐसे आने लगती हैं तो आपको प्लांट को रिपॉट करने की ज़रूरत होती है। तो ये थी बहुत ढेर सारे पौधों की जो कटिंग और उसकी अपडेट। तो आप सब भी इस तरह से पौधे लगाया करें और तब आप देखेंगे कि बहुत ढेर सारे और आपकी गार्डनिंग के खर्चे भी बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि जब आप कटिंग लगाते हैं तो एक साथ बहुत ढेर सारे पौधे आप तैयार कर लेते हैं। आप अपने यहाँ तो लगाते ही हैं, पौधे ही पौधे हो जाते हैं और आपके जो आसपास के लोग हैं <laughs> वो उन्हें भी आप दे सकते हैं। तो ये ये जो सारी कटिंग लगाई हुई है ये मैं किसी न किसी को दे दूँगी। और यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल में नए हों तो गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप मुझे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नमस्ते फ्रेंड।